Hello students, IIT brain में आपका स्वागत. आज हम physics में I.E. Erodo के problem 3.57 पर discuss करेंगे. So एक बारा पहले question सुने. A point charge Q is located between two mutually perpendicular conducting half planes. Its distance from each half plane is equal to L. The modulus of the vector of the force acting on the charge is. याने दो conducting half plane इसका मतलब यह है कि एक तरब से उस plane की dimension आपके सामने हैं और एक तरब से वो in finite तक extend कर दिया गया है. ऐसे दो half plane एक charge particle के सामने रखे हुए हैं और उस charge particle की distance दोनो planes से LL है. आपको उस charge particle पर force calculate करना है. उन charges के कारण जो induce होंगे इन infinite planes में इस charge की presence के कारण. तो ध्यान दें, अगर मैं एक चित्र बना के यह बात आपको समझाओं, तो कुछ इस तरह से यह diagram बनेगा. आप ध्यान देते रहें. यह एक infinite conducting plane है, और यह दूसरा infinite conducting plane है. आप यह मालने कि यह infinite plane है. Half infinite plane इनको कह सकते हैं, जैसा problem में बोला गया है, तो कि इनका एक terminal is joint पर है, और दूसरा infinite तक extended है. एक charge particle Q को कुछ इस तरह से place किया गया है, कि दोनों planes से इसका separation L है. आपको जो charge in planes में induce होंगे, उन charges के कारण इस Q पर लगने वाले force को calculate करना है. हम यह जानते हैं कि induction से हमेशा opposite tendency का charge develop होता है, तो clearly यह दोनों planes इस charge particle को अपनी और attract करेंगे. उसी attraction force को हमें calculate करना है, और इस force को calculate कर पाना काफी cumbersome होगा. तो इक बाद पर ध्यान दे कि इससे पहले अपने कई clips में हम इस concept के बारे में discuss कर चुके हैं, यह concept बता चुके हैं, और questions में बताने से पहले हम अपने theory lectures में image method को एक topic के रूप में भी पढ़ाते हैं. So, अगर हम image method का principle इस question में use करें, ताकि हम simply इस tube पर force calculate कर सकें, तो क्या steps होंगे एक बार समझें, जिस प्रकार reflection की process में mirrors के साथ images बनाई जाती हैं, ठीक उसी तरह in planes के substitution के लिए हमें कुछ charge प्लेस करने होंगे इस space में, ताकि हम इस reason में electric field का calculation कर सकें, तो क्या replacement करना होगा एक बार ध्यान से देखें, कई questions में पहले भी ये बताया जा चुका है, तो आप समझ चुके होंगे कि इस Q charge के equivalence के लिए एक minus Q charge यहाँ पर place किया जाएगा, कई बार student पूछता है कि sir Q के सामने Q आना चाहिए था minus Q आया, mirror में तो Q के सामने Q आता तो exactly mirror image बोलने का अर्थ यह नहीं है, कि ठीक आप mirror का reflection लगा दे, आपको Q जितनी distance पर place है उतनी distance पर image रखनी है, इस theme को mirror के format से compare किया जा सकता है, रही बात इस minus Q के आने की तो आप समझते हैं, कि इस infinite plane में negative nature का charge develop होगा, जिससे बनने वाली electric line इस plane की तरफ कुछ इस तरह से आएंगी, तो अगर हम यहां पर एक negative रखेंगे, तो इस plane को हटाने के बाद वो line इस तरह से create होगी, अब ध्यान दे कि इस Q के image के रूप में minus Q को place किया जा सकता है, इस Q के image के रूप में इस mirror से एक minus Q यहां रखा जा सकता है, और जैसा कि हम जानते हैं कि two mirrors को अगर perpendicular रखा जाए, तो total images की संख्या 360 upon 90, even number minus 1 इस case में होती है, so third image कुछ इस तरह से हमें इस position पे place करनी होगी, और अब minus Q और minus Q की image इस position पे plus Q होनी चाहिए, यहां पर आप ध्यान दे कि इस minus Q की image इस mirror से देखी जा रही है, और इस minus Q की image इस mirror से, लेकिन हम जानते हैं कि इन दोनों की image एक ही point पे coincident होगी, यही वज़य है कि हमने एक plus Q इस position पे place किया है, और यही optics में भी होता है, जब 90 degree पे दो mirror रखे जाते हैं, तो images की संख्या 4 नहीं 3 बनती है, क्योंकि जो coincident image है, उसे एक गिना जाना चाहिए, इन 3 image particles को रखने के बाद, अब मैं इन दोनों planes को यहां पे हटा सकता हूँ, और इस charge पर लगने वाले force को calculate किया जा सकता है, इन सभी charges के कारण, एक बात यहां पर student अपने mind में set कर ले बिल्कुल, कि हमें इन planes के कारण charge पर force calculate करना है, लेकिन हम इन planes को हटा के, इन charges के कारण इस पर force निकाले गए, तो ध्यान दे, यह दोनों condition एक ही है, इन charges के द्वारा इस particle पर लगने वाला force उतना ही होगा, जितना force यह दोनों infinite plane लगाते, क्योंकि इस तरीके के replacement से इस reason में, electric field lines का nature change नहीं हुआ है, electric field lines का nature चूंकि change नहीं हुआ है, यहीं वज़े है कि आज भी इस charge पर यह सभी मिलके उतना ही force लगाएंगे, इस नए arrangement में, जितना यह plate लगाती, अगर इनके non uniformly distributed charge को समझा जा पाता है, लेकिन आप जानते हैं mathematically यह complicated है, तो हम उसके replacement से इस problem को solve करने की कोशिस कर रहे हैं, अब minus q और plus q के बीच की distance 2L हो चुकी है, आप देख पा रहे हैं, यहाँ भी यह distance 2L है, simplification के लिए हम q square upon l square into k multiple term को, f notation से present करेंगे, आप ध्यान देते रहें, एक general discussion बनाने के लिए, एक symbol discussion बनाने के लिए, हम k q square upon l square को f notation से present करेंगे, और ऐसा करने पर, इस पर net force कैसे लिखा जाएगा, एक बार समझेंगे आप, यह minus q charge particle, इस plus q charge particle को attract करेगा, और इस force की value होगी, oral calculate करें, यह होगी k q q upon 2 l whole square, यानि denominator पर आएगा, तो मैं इसे f by 4 से present कर रहा हूँ, ठीक इसी प्रकार, minus q इस q को अपनी और attract करेगा, तो इस direction मैं भी, इसे मैं थोड़ा सा small size दे देता हूँ, इस direction मैं भी एक 4 से develop होगा, जिसे हम f by 4 लिख सकते हैं, आप जानते हैं कि इन दोनों का magnitude एक सा ही होना चाहिए, तो यह दोनों force बनाए जा चुके हैं, अब यह plus q charge, इस q charge को ripple करेगा, हम यह जानते हैं, और इस repulsion की value, कितनी होगी, एक बार हमें यह calculate करना होगा, तो ध्यान दें कि इस charge particle के कारण, इस q पर, जो force develop होगा, उस force को लिखा जा सकता है, k q q upon 2 l root 2 whole square, क्योंकि आप जानते हैं, यह 2 l और 2 l है, तो यह 2 l root 2 होगा, और 2 l root 2 का अगर हम whole square करेंगे, तो denominator पे 8 l square आना चाहिए, so denominator पे 8 l square आने के कारण, मैं इसे f by 8 से present कर रहा हूँ, अब सभी forces को लिखा जा चुका है, अपने normal convention में इस direction को i और upward को j मानते हुए, अगर मैं final net force calculate करूँ, q charge पे तो उसे लिखा जा सकता है, f by 4, उसे लिखा जा सकता है, f by 4, जो की k q square by l square by 4 के equal है, so मैं इस term को outside लिखके, bracket में केवल numbers present करूँगा, अब ध्यान देते रहें, f notation का use किया गया था, तकि इतना बड़ा presentation बार बार न लिखना पड़े, अब हम final value calculate कर रहे हैं, force की q पर, तो सभी forces को vectorially, principle of superposition लगाके, जोड़ना है हमें, vectorially add करना है इनको, तो f vector को लिखा जाएगा, k q square by l square, upon 4, और इसका direction होना चाहिए, i cap, इस convention के accordingly, second f by 4 को लिखा जा सकता है, minus 1 by 4, j cap, क्योंकि ये term already outside लिखा जा चुका है, f का value यह है, और third force f by 8 को लिखा जा सकता है, ये term बाहर है, तो f outside है, 1 by 8 में यहाँ पर लिख देता हूँ, और ये बनेगा, 1 by 8 numerical value, और इसके component होंगे, cos 45 और sin 45, ये बात आप ध्यान दें, कि जो construction इस question में तयार हुआ है, ये एक square है, और इस case में इस angle को 45 degree होना चाहिए, तो इसे हम लिख सकते हैं, 1 by 8, minus cos 45, i cap, minus cos 45, i cap, plus sin 45, j cap, तो अगर i, j में इसे present किया जाए, तो इसका cos component negative, और sin component positive हो, और finally, इसे अगर मैं solve करू, तो ये बन जाएगा, kq square upon l square, और bracket में जो terms हैं, उन्हें थोड़ा समय और simplify कर लूँ पहले, ये बन जाएगे, 1 by 4, i cap, minus 1 by 4, j cap, minus 1 by 8 root 2, i cap, plus 1 by 8 root 2, j cap, और अब अगर मैं, इस expression में, इन दोनों terms को, 2 root 2 से multiply, और divide कर दूँ, तो क्या बनेगा, आप ध्यान देते रहें, ये बनेगा, 2 root 2 by 8 root 2, और इसे भी लिख सकते हैं, 2 root 2 by 8 root 2, और denominator से, 8 root 2 common लेने के बाद, ये होगा, kq square by l square, 8 root 2, into 2 root 2, i cap, minus 2 root 2, j cap, और minus, अगर common ले लिया जाए, तो, i cap, minus j cap, दूसरा term minus common लेने के बाद आएगा, 2 root 2 minus 1, j cap, और 2 root 2 minus 1, एक common term के रूप में, अगर बाहर ले लिया जाए, तो, 2 root 2 minus 1, kq square by l square, 8 root 2, i cap, minus j cap, कुछ इस तरह से, इस electric force को present किया जाएगा, अब ध्यान दे, हमें modulus निकालना है, इस force का, तो k का value और इसका mod, अगर हम एक इस step में solve कर लें, तो final outcome हम क्या देंगे, इस question का, एक बार आप उसे देखें, यह finally होगा, f mod equal to, k को मैं 1 upon 4 pi epsilon not put कर ले रहा हूँ, और आप ध्यान दें कि, अगर मैं modulus लूँ both side, तो i minus j, vector का modulus root 2 होना चाहिए, तो आप देख पा रहे हैं कि, यह root 2 तो cancel हो जाएगा modulus के बाद, और यह 1 by 4 pi epsilon not बनेगा, तो 8 force आप 32, याना मैं लिख रहा हूँ, 1 by 32 pi epsilon not, q square upon l square, into 2 root 2 minus 1, तो कुछ इस तरह से, force के magnitude को दिया जा पाएगा, यह होगा 2 root 2 minus 1 q square upon 32 pi epsilon not l square, और यही इस problem का सही solution है, so image method का use करके, इस तरह की problem को solve किया जा सकता है, एक बाद ध्यान दें, कि हम इस image method का नाम देते हैं, क्योंकि इस method में reflection के basic fundamental का use किया जाता है, thank you, क्योंकि तरह समें,